हेलो दोस्तों, Thepatientwolf YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बियरिश स्ट्रेटजी। आपने हमारी बुल स्ट्रेटजीज का स्कैनर और स्क्रीनशॉट देखा होगा, उसमें कितना बढ़िया रिटर्न आता है। लेकिन अभी जो मार्केट चल रहा है वो बहुत ही बियरिश चल रहा है। वहाँ पे बड़े अच्छे पॉइंट निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए मैं पब्लिकली ये एक स्ट्रेटजी लाया हूँ, क्योंकि कई लोगों की डिमांड थी कि बुल स्ट्रेटजी जो है वो अभी उतना वर्क नहीं करेगी क्योंकि बियर मोड चल रहा है। सो उसके लिए मैं ये बियर स्ट्रेटजी आपको बताने के लिए आज आया हूँ। दोस्तों, मुझे लैपटॉप में समझाना और उसमें दिखाना, उसमें ड्रॉ करके आपको दिखाना, उसमें बहुत तकलीफ आती है, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपको एक नोट और पेन से समझा दूं, बाद में उसको एग्जाम्पल के साथ, लाइव एग्जाम्पल के साथ और स्क्रीनशॉट के साथ आपको दिखा दूं कि ये कैसे वर्क करता है। ठीक है, तो चलो चलते हैं बिना वक्त गवाए बियर स्ट्रेटजी की तरफ। पहले हम बता दें इसमें हम क्या-क्या जानेंगे, कब इसको यूज़ करना है, एंट्री कब है, एग्जिट कब है, एसएल टारगेट और इसको स्कैनर में कैसे बनाएं, उसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए चलते हैं। इस स्ट्रेटजी में क्या होता है, जब बियरिश मोड चल रहा हो, ठीक है, उस वक्त आपको 15 मिनट या 1 आवर का टाइम फ्रेम लगा लेना है। ठीक है, उसमें आपको करना क्या है, क्या देखना है आपको, ये देखिए, ये जो लाइन है ये 50 एस एम ए की लाइन है जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, और ये जो है वो वी एफ है ब्लैक कलर की लाइन में। ठीक है, और ये जो डॉटेड लाइन है वो 20 एस एम ए है, ये 20 एस एम ए। अब हमें देखना क्या है, जब ये कैंडल स्टिक चलते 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 कैंडल स्टिक का वीवेप 50 की एस एम ए को क्रॉस करे, मैं रिपीट करता हूँ, कैंडल का वीवेप उसको ऊपर से नीचे की तरफ 50 एस एम ए को क्रॉस करे, तब हमें एंट्री बनानी है। उस वक्त दूसरा क्या देखना है कि जब ये वीवेप 50 एस एम ए को क्रॉस करे, उस वक्त 20 एस एम ए जो है, ये जो 20 S M A dotted line है, ये 50 एस एम ए के नीचे ही होना चाहिए। ठीक है, अगर ये नीचे नहीं होगा तो क्या होगा, ये क्रॉसओवर होने के बाद आपको गिरावट तो मिलेगी लेकिन अच्छी गिरावट नहीं मिलेगी। अच्छी गिरावट के लिए आपको उसको 20 एस एम ए के नीचे आना पड़ेगा वी वेब को, और मतलब कि 50 एस एम ए के नीचे आना पड़ेगा, तभी अच्छी गिरावट होगी। उसका भी एग्जाम्पल मैं आपको स्क्रीनशॉट में दिखाऊंगा। ठीक है, तो ये देखो, ये जहाँ पे क्रॉसओवर होता है, मानो कि यहाँ पे क्रॉसओवर हो गया, तो ये रही उसकी रेफरेंस कैंडल। ये रेफरेंस कैंडल के ऊपर का जो हाई है हाई उसका एसएल होगा और इसके नीचे हमारी एंट्री होगी। मतलब कि ये कैंडल ख़त्म होने के बाद ही हमें पता चलेगा कि भाई क्रॉस ओवर हो गया है। ये कैंडल ख़त्म होते ही दूसरी कैंडल में हम एंट्री बना लेंगे। दूसरी कैंडल में एंट्री बनाने के बाद हम आगे टारगेट को कैसे ले जाएंगे वो अपने पर है कि भाई फाइव एस एम ए यूज़ कर सकते हो या फिर वी वेब के ऊपर आ जाए तब एग्जिट कर सकते हो। लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि आप वन जेम टू या वन जेम थ्री यूज़ करें तो आप पूरा टारगेट ले सकते हो, ठीक है। तो उस तरह से ये स्ट्रेटजी काम करेगी। मैंने यहाँ पे कंडीशन भी लिख दी है, देखिए पंद्रह मिनट से वन आवर का टाइम फ्रेम होता है, वी वेब क्रॉस बिलो पचास एस एम ए और तब बीस एस एम ए जो है वो पचास एस एम ए के नीचे होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं स्क्रीनशॉट की तरफ कि ये स्ट्रेटजी काम करती है या सिर्फ ये पत्ते में ही है। तो चलिए चलते हैं। हेलो दोस्तों, चलिए अब चलते हैं कुछ एग्जांपल्स की तरफ। ये देखिए, ये है बायोकॉन का हमने लिया है एक एग्जांपल, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो रेड लाइन है, ये रेड लाइन है वी वेब की, ब्लैक लाइन है वो है पचास एस एम ए की, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हो रहा है क्रॉसओवर, ठीक है। क्रॉसओवर जब हो रहा है तब हमने कहा था वैसे ये जो ट्वेंटी एस एम ए है ब्लू कलर की वो पचास एस एम ए के नीचे है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि हमारी सब कंडीशन मैट होती है, तो चलो देखते हैं क्या होता है। ये देखिए क्रॉसओवर हो गया है, ठीक है। हम एंट्री कहाँ पे बनाएंगे, ये क्रॉसओवर हुआ तब ये जो कैंडल है ये कैंडल के ऊपर हम रखेंगे एसएल, ये देखिए यहाँ पे रखेंगे इस कैंडल के ऊपर एसएल, इसके नीचे जाएगी नेक्स्ट कैंडल तो वहाँ पे लेंगे एंट्री। तो ये हमारी हो गई एंट्री, ठीक है। एंट्री लेने के बाद क्या होता है देखते हैं। ये देखिए सीधी रैली नीचे की तरफ, छोटी मोटे पॉइंट हम पकड़ते नहीं हैं। ये देखिए यहाँ पे एंट्री हुई थी, यहाँ से सीधे नीचे रैली। पॉइंट आप देख सकते हैं ऊपर है अराउंड टू फोर्टी एट के और नीचे है टू फोर्टी फोर के अराउंड, यानी कि चार पॉइंट, चार पॉइंट यानी कि फ्यूचर में चार पॉइंट सीधे रैली मतलब आप कितने ज़्यादा होते हैं वो आपको पता है, ऑप्शन और जो फ्यूचर करते हैं उन लोगों को, ठीक है। चलिए मैं आपको आगे भी कैलकुलेशन करके दिखाता हूँ। आगे है इंडस टावर, ये देखिए उसमें क्या हुआ है, ये पचास एस एम ए और ये क्रॉस ओवर यहाँ पे हुआ है, ठीक है। यहाँ पे क्रॉस ओवर होने के बाद क्या होता है, यहाँ पे हमारा होगा एस एल, इसके नीचे हमारी होगी एंट्री, ठीक है। चलो एंट्री हो गई। एंट्री होने के बाद क्या होता है चलिए देखते हैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, देखते रहिए। यहाँ पे ये सॉरी, यहाँ पे क्रॉस ओवर होने के बाद सीधा नीचे, ये देखिए, ये रिसेंट ट्रेड है दोस्तों। ये देखिए नीचे डेट देख सकते हैं बीस और एक, ठीक है, लास्ट बीस तारीख का ही है। ऐसा भी नहीं है कि हम जो अच्छे स्टॉक है या जिसमें ये सही हुआ है वही आपको स्क्रीनशॉट दे के दिखा रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। इसका जो स्कैनर है उस स्कैनर में जो जो स्टॉक आए हैं उसका हम बैक टेस्ट आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। और वो स्कैनर भी मैं आपको दूंगा, लेकिन उसके पहले क्या करना है और क्या नहीं करना है वो जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं आपको एक एक स्क्रीनशॉट लेके दिखाता हूँ कि यहाँ पे आपको ट्रेड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ठीक है। आपके पास सभी अस्त्र शस्त्र हो, लेकिन युद्ध में कौन सा तीर मारना है या भाला मारना है या तलवार चलानी है वो आप पे डिपेंड करता है। वो उसका चूज़ कब किसको करना है उसकी स्किल भी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी के लिए मैं आपको ये समझा रहा हूँ, तो आप देखिए, ठीक है। इंडस टावर में कितना सारा रैली हुआ आप देख सकते हैं। उसके बाद देखते हैं बर्गे पेंट, उसमें क्या हुआ है ये देखिए, यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ, हम्म, ये रही हमारी कैंडल, यहाँ ऊपर एस एल और नीचे हमारी एंट्री। एंट्री होने के बाद आप देख सकते हैं ये सीधा नीचे, ये देखिए सीधा नीचे की तरफ रैली देख सकते हैं। इतना अच्छा पॉइंट निकालने की स्ट्रेटजी आपको कौन देगा? मैं ये पब्लिकली दे रहा हूँ क्योंकि मैं एक यूट्यूब पर अच्छी वाली फैमिली बनाना चाहता हूँ। ऐसा भी नहीं कि सब chartink scanner दे दिए और स्ट्रेटजी पे स्ट्रेटजी देते जाए और पब्लिक को बुलाते जाए और यूट्यूब से पैसे कमाए, नहीं, ऐसा नहीं है। मैं यहाँ पे क्वालिटी कंटेंट डालना चाहता हूँ और क्वालिटी पीपल रखना चाहता हूँ, इसलिए मैं ये वीडियो डालने में भी देरी हो रही है इसीलिए, क्योंकि मैं क्वालिटी कंटेंट लाना चाहता हूँ, ठीक है। ये देखिए बर्गे पेंट जो है उसका एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमारी ये, ये कैंडल जो है वो रेफरेंस कैंडल है, ठीक है। तो हमारी एंट्री यहाँ पे हुई होती, ठीक है, ये रहा। उस वक्त कितने पॉइंट है, फाइव सिक्स सिक्स, ओके। और ये नीचे कितने तक गया है ये देखिए, अप्रॉक्स ले लेते हैं फाइव फाइव फोर, ओके। तो चलो फाइव फाइव सिक्स ले लेते हैं, तो भी चलो दस से बारह पॉइंट, दस से बारह पॉइंट, दस से बारह पॉइंट की रैली हुई है, ठीक है। और ये देखिए देखने वाली बात, बारह पॉइंट है, तो अब एक पॉइंट अगर फिरा होता फ्यूचर में तो ग्यारह सौ रुपये मिलते, तो चलो अप्रॉक्स ले लेते हैं दस पॉइंट फिरा होता तो आपको कितने मिलते, ग्यारह हज़ार रुपीज़।
सिर्फ एक ट्रेड में ग्यारह हज़ार रुपीज़ आपको मिलते। चलो उसको मारो गोली, ग्यारह हज़ार नहीं तो दिन के पाँच हज़ार तो ले सकते हो ना। और ऐसे दिन में दो से तीन ट्रेड आपको मिलेंगे, ये स्कैनर आपको देगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आई बुल हाउसिंग फाइनेंस, वो भी हमारे स्कैनर में आया था, उसमें क्या हुआ है ये देखिए। उसमें क्या हुआ है ये देखिए, वी वेब जो है रेड कलर की, वो माइनर सी ऊपर गई है यहाँ पे, वहाँ पे ऊपर जाने के बाद तुरंत क्रॉस ओवर दे के नीचे आई है, इसलिए हमारे स्कैनर ने उसको पकड़ ली। आने के बाद क्या हुआ देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे हुआ तो हम यहाँ पे एस एल रखेंगे और यहाँ के इसके नीचे एंट्री होगी। एस एल और एंट्री के बीच में बहुत ज़्यादा हो जाता है डिस्टेंस, फिर भी देखते हैं क्या होता है। चलिए ये देखिए आई बुल हाउसिंग का चार्ट, इतनी बड़ी कैंडल नीचे आई है इसलिए क्या हुआ, थोड़ा रिट्रेसमेंट हुआ है, ठीक है। थोड़ा रिट्रेसमेंट होने के बाद ये देखिए पचास है, ये देखिए रिट्रेसमेंट होने के बाद पचास एस एम ए का उसने लिया है रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस लेते ही सीधा धड़ाम करके नीचे। आप देख सकते हैं पॉइंट देखिए, यहाँ पे एंट्री हुई होती यहाँ पे अप्रॉक्स 136, यहाँ पे है 132, यानी कि चार पॉइंट, ठीक है, चार पॉइंट। और ये देखिए एक पॉइंट का चार हज़ार रुपीज़, तो चार पॉइंट का कितना हुआ, सोलह हज़ार हुआ। चलो सोलह हज़ार नहीं तो भाई दस हज़ार तो ले पाते ना एक लॉट में, ठीक है। तो इसी के लिए मैं आपको बोलता हूँ कि आप अभी इसको एक लॉट पे ट्राई करो, ठीक है। ये जो है मैं वो उस, उसको अपने रिसर्च के हिसाब से आपको बताया है, ठीक है। हो सकता है इसमें मेरी भी कुछ गलतियाँ हो सकती है, तो अगर इसमें आपको कुछ लगे कि यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है या फिर यहाँ पे ये ट्रेड फेल हो रहा है, तो आप मुझे बताइए, यूट्यूब में कमेंट कीजिए, हमारी Telegram चैनल है उसमें कमेंट कीजिए, तो मैं उसको ज़्यादा अपडेट करके ज़्यादा अच्छे से बनाने का ट्राई करूँगा, ठीक है। अब मैं, मैं इसके पीछे का लॉजिक आपको बता देता हूँ कि ये ऐसा, ये स्ट्रेटजी क्यों काम कर रहा है इतने अच्छे से, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक दो एग्जांपल ऐसा भी बताता हूँ कि जहाँ पे ये फेल हुआ है, लेकिन ये फेल होगा या नहीं वो भी आपको पता चल जाएगा जब आप ये लॉजिक को समझेंगे। तो चलिए चलते हैं।